Guys welcome back to new vlog स्वागत है आपका मेरे चैनल Rach in UK में। I hope आप सब ठीक होगे। तो अभी मैं हूँ कोवेंट्री सिटी सेंटर में और जा रहा हूँ एक nd Hand Jaguar देखने। एक्सएफ जैगुआर एक्सएफ तो उसके बारे में आगे बताता हूँ। बट आपको मेन इस वीडियो में ये बताना है कि कैसे कार स्वैप कर करके कार कार स्वैपिंग business में मतलब एक गाड़ी खरीदी फिर बेच दी। तो उसमें कैसे आप as a student side income generate कर सकते हो। क्योंकि जिस बंदे के पास मैं जा रहा हूँ वो भी दो, एक डेढ़ साल से स्टूडेंट जब से तब से ये करता आ रहा है। एंड उसने काफ़ी महँगी महँगी गाड़ियाँ भी खरीद ली इस बीच में। तो वो तो वीडियो में नहीं आएगा, मेरे को पता है, वो मना करता है बट हाँ मैं पूरा आपको समझाऊँगा कैसे क्या स्टार्ट किया था। एंड फिर मेरे पास हैं चार पांच गाड़ियाँ, एक B M W five series है, एक कन्वर्टेबल है मर्सिडीज़ की, एक जैगुआर एक्सएफ है ये वाली जो देखने जा रहा हूँ, और टोयोटा की सेवन सीटर है कोई बढ़िया गाड़ी। तो वो यही काम कर रहा है अभी और कह रहा है घर बैठे बैठे पैसा कमाता हूँ, साइड इनकम है ये। बाकी आप अपनी जॉब के साथ ये कर सकते हो और इसमें कोई बुराई नहीं है। एज स्टूडेंट भी अगर आप आ रहे हो पहले फर्स्ट ईयर में ही, तो अगर आप गाड़ी खरीद के ऐसे कर रहे हो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके बारे में बताता हूँ आपको पूरा। बाकी सोच तो मैं रहा हूँ जैगुआर ले लूँ, बहुत तगड़ी है यार वो, बट देखते हैं पसंद आई तो। तो यह है देखो गाड़ी, एंड अभी अंदर से दिखाता हूँ। जैगुआर एक्सएफ एग्जॉस्ट मोड करा रखा है, साउंड बहुत तगड़ी है, अभी मैंने स्टार्ट की थी। एंड उसके बाद दिखाता हूँ आगे से। कीलेस एंट्री फीचर्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं, जैगुआर है अब ये आगे से है, इधर खड़ी भी है पार्किंग में। एक बार इंजन में खोलते हैं तो देख लो भाई, we six engine है इसमें लगा हुआ। एंड सबसे मेन चीज़ देखनी होती है कि कोई लीक कोई लीक वगैरह तो नहीं है, मतलब देखो इनटेक वगैरह में प्रॉब्लम नहीं है। बाकी स्टार्ट करके चलाओगे तो भी पता लग जाएगा। सस्पेंशन वगैरह चेक करने होते हैं। उसके अलावा अंदर से कुछ ऐसा सीन है, ये देखो भाई, फील तो है गाड़ी में बढ़िया, प्रॉपर लग्जरियस। बस अभी इसमें सनरूफ या मूनरूफ नहीं है, बाकी तो है ही बढ़िया। तो ये है भाई इंटीरियर एंड 2010 मॉडल है ना, एट 2008 मॉडल है जैगुआर एक्सएफ।
एट।
काफ़ी नीट है और बहुत मिंट कंडीशन में है सब कुछ, और एम्बिएंट लाइटिंग वगैरह भी है प्रॉपर। इसके अलावा फीचर्स काफ़ी ज़्यादा हैं, सॉफ्ट टच है सब कुछ ही। और टायर भी देख लो, टायर भी मतलब सही कंडीशन में होने चाहिए। एंड ठीक है, मतलब देखने में तो देखो गाड़ी ठीक लग रही है, बट वही होता है मेन कि आपको मेन होता है इंजन का या फिर गियर बॉक्स में कोई दिक्कत ना हो। मतलब मेन ये वाले कंपोनेंट्स में कोई दिक्कत ना हो। बॉडी वगैरह पे तो काम चल जाता है तो इसलिए गैरेज वगैरह ले जाना सही रहता है। तो अब इसको आज तो नहीं, बाकी कल या परसों लेके जाते हैं। गाड़ी बहुत तगड़ी है कंडीशन बढ़िया है। बाकी चला के पता लगेगा। सो, अभी लाइसेंस का थोड़ा सॉर्ट हो जाए फिर देखते हैं लेने का गाड़ी। गाड़ी आपने देख ली होगी बट पर्पस ये नहीं था गाड़ी दिखाना। तो अब देखो मतलब मैं उसके बारे में बताता हूँ कि उसने कैसे क्या करा था स्टार्ट कैसे करते हैं। एंड उसके बाद हर महीने आप आराम से हर महीने दो महीने में आराम से हज़ार पाउंड अगर आपको ऐसे बन रहे हैं खाली कार स्वैपिंग करके तो क्या दिक्कत है इसमें? अपना जॉब भी करते रहो बाकी ये काम भी करते रहो। तो देखो पहली बात तो मेरे को शॉकिंग लगी कि उसके पास यहाँ का लाइसेंस ही नहीं है। इंडियन लाइसेंस पे भी तुम गाड़ी ले सकते हो ना। तो उसने आते ही अपनी एक गाड़ी ली थी ऐसी नॉर्मल वॉक्सवैगन की, फिर उसको 200 300 400 प्रॉफिट में निकाल दिया। तो वहीं से वो इंडिया में भी करता था ये काम, बट यहाँ पे मेन चीज़ क्या है कि यहाँ पे तुम्हें लग्जरियस और ये अच्छी ब्रांड की गाड़ियाँ सस्ती मिल जाती हैं सेकेंड हैंड, क्योंकि यहाँ पे इतना टैक्स वगैरह गाड़ियों पे नहीं होता जैसे इंडिया में लगता है। तो वाली चीज़ है। अब देखो वैसे ही स्टार्ट करा, देन उसके बाद कोई भी गाड़ी ख़रीदो। अब ख़रीदने के लिए तुम दो चीज़ यूज़ कर सकते हो, फेसबुक मार्केट प्लेस या फिर ऑक्शन। अब देखो मार्केट प्लेस पे तुम्हें गाड़ी मिलेगी, जेन्युइन होती है मोस्ट ऑफ देम, बट तुम उसको फिर भी गैरेज में चेक कराना। जैसे ये वाली है, ये मैं फिर भी गैरेज पे एक बार चेक कराऊंगा। उसको ख़रीदो वहाँ से, कोई दिक्कत है मतलब कोई डैमेज है या फिर कुछ है, उसको ठीक कराओ, अच्छी कंडीशन में गाड़ी वॉश करा दो, बिल्कुल चमका दो। एंड थोड़ा बहुत अगर तुम्हें जैसे में ब्रेक पैड्स वगैरह घिस रहे हैं वो नए डलवा दो, मतलब गाड़ी अच्छी दिखे। कोई भी अगर ख़रीदना है उसको थोड़ा बहुत चला के देखो, कोई दिक्कत नहीं है। उसको जैसे तुमने 2000 में ख़रीदी, उसको 3000 में लिस्ट कर दो वापस से फेसबुक मार्केट प्लेस पे, ठीक है। 3000 में नहीं बिक जाएगी तो 2500 में बिकेगी, फिर भी 500 आएगा जेब में। दूसरा तरीका ऑक्शन वाला सबसे बेस्ट इसलिए रहता है क्योंकि ऑक्शन में तुम्हें गाड़ियाँ मिल जाती हैं सस्ते में और नई नई गाड़ियाँ मिलती है, मतलब नई ईयर्स की गाड़ियाँ। अब ऑक्शन में क्या होता है, तुम्हें अगर ऑक्शन से गाड़ी खरीदनी है तो अगर गूगल पे डालोगे UK कार ऑक्शन, बहुत बहुत सारे ऑक्शन होते रहते हैं। अब वहाँ पे वही बिडिंग करके तुम्हें गाड़ी लेनी होती है। तो एक्सीडेंटल कार्स जो होती है ना, मतलब इतनी ज़्यादा भी नहीं, थोड़ी बहुत यहाँ पे ना एक्सीडेंटल कार, वो जिसमें इंजन की दिक्कत नहीं है, वो तुम खरीद सकते हो, उसको रिपेयर करो खुद से, खुद का पैसा डाल के। मतलब इसने एक वॉक्सवैगन की गोल्फ खरीदी थी 2016 मॉडल, वो भी सिर्फ तीन हज़ार पाउंड में, तीन हज़ार समथिंग, ढाई हज़ार तीन हज़ार पाउंड में ख़रीदी। उसमें आगे का आगे मतलब फ्रंट हेडलाइट में और वहाँ की साइड पे थोड़ा बॉडी का रिपेयर था, वो कराया, उसमें चार सौ पाँच सौ पाउंड लगे, उसको छः हज़ार में बेच दिया, जस्ट डबल। फिर भी उसको दो हज़ार का प्रॉफिट हो गया। तो अगर मतलब आपको ये चीज़ करनी है, मतलब इससे ईजी साइड मनी आ सकता है। ये नहीं कि आपको यही करना है बट हाँ side money as a student तुम लोग अर्न कर सकते हो। और मेन चीज़ है यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स बनाना तो कॉन्टैक्ट्स बनाओ। गैरेज वगैरह वाला तुम्हारा कोई होगा, ऐसे उनसे कॉन्टैक्ट्स बनाओ कार डीलर से कॉन्टैक्ट्स बनाओ। तो ये वाली चीज़ वो पूरे एक डेढ़ साल से कर रहा है, उसके पास चार पांच गाड़ियाँ खड़ी थी, कह रहे जो भी बिक जाती है आराम से बन जाता है मेरा उसमें, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी वो जॉब कर ही रहा है। ये सीन है कि मतलब यहाँ पे आने के बाद तुम्हें मल्टीपल वेज ऑफ इनकम ढूंढनी पड़ेगी अगर तुम्हें अच्छे से अच्छी लाइफस्टाइल सर्वाइव करनी है। अब वो to B H K flat में रहता है, देन गाड़ियाँ भी बढ़िया है, तो वही है ना, अब मल्टीपल काम तो करने ही पड़ते हैं। तो यही चीज़ मैंने सोचा आप लोगों को बता दूँ कि आओगे अगर तो अगर थोड़ा दिमाग लगाओगे बिज़नेस करने के बहुत तरीके हैं यहाँ पे, बहुत तरीके हैं। तो कमाने मतलब कमाने के बहुत तरीके हैं यहाँ पे, बट कमाना आना चाहिए, कमाने वाला बंदा होना चाहिए। तो ये चीज़ है। बाकी जैगुआर तो मेरे को बढ़िया लगी, अगर मन किया तो ख़रीद भी सकता हूँ और उसको आगे मैं भी निकाल दूँगा, क्योंकि ख़रीदने के लिए कुछ नहीं चाहिए होता। मैंने पहले भी वीडियो बनाई है कि ख़रीदने के लिए तुम्हें ये नहीं है कि यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, बट मैं सोच रहा था ख़रीदूँगा तो चलाऊँगा भी, बट हाँ ख़रीद के उसको मैं भी ऐसे निकाल सकता हूँ आगे थोड़ा बहुत, ये ये वहीं पे खड़ी रहेगी, ख़रीद लेता हूँ, बेच दूँगा आगे। तो ये चीज़ भी कर सकते हैं कि आप ख़रीद लो, अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है चलाओ मत, पार्किंग में खड़ी कर दो, लिस्ट कर दो उसको फेसबुक मार्केट प्लेस पे और अपने कॉन्टैक्ट्स को बता दो कि मैं भाई गाड़ी बेच रहा हूँ, तो वहाँ से कोई ना कोई तो लीड आ ही जाएगी। अगर आपके तीन सौ चार सौ पाउंड भी बन रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कौन सा आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ रही है। घर बैठे बैठे ही तो जैसे मैं स्टोरी डाल दूँगा तो स्टोरी से कोई ख़रीदेगा तो घर बैठे बैठे हो जाएगा काम। तो ये वाली चीज़ है। यूएस में भी लोग कार स्वैपिंग से बहुत पैसा कमाते हैं, मतलब छोटी छोटी गाड़ियाँ ख़रीद के ऐसे ग्रो करते रहते करते रहते। अब इसको कोई लोग मतलब प्रोफेशनली करते हैं, कोई लोग ऐसी साइड इनकम साइड कि भाई चलो ठीक है कोई बात नहीं, कोई गाड़ी अच्छी लगी, पैसे पड़े हैं, ख़रीद ली, वो खड़ी कर दी पार्किंग में, यूज़ नहीं करी तो खर्चा तो आएगा नहीं, ख़रीदने का खर्चा आएगा सिर्फ, तो उसको फिर निकाल दिया। तुम्हें कौन सा इंश्योरेंस उसका ख़रीदना है अपने नाम पे, या फिर एम ओ टी करानी है, या फिर कुछ कराना है, तो ये वाली चीज़ है। अब जैसे मेरे को एक गाड़ी पसंद आई थी ऑडी टी टी, मन करता तो ख़रीद लेता, भले से चलाता नहीं, और उसको फिर मैं थोड़ा ठीक करा के अगर कुछ दिक्कत है या फिर अच्छे से वॉश करा के थोड़ा पॉलिश वॉलिश करा के किसी मस्त जिस दिन धूप निकली होती उसकी फ़ोटोज़ खींचता और इंटीरियर भी उसका पॉलिश करा के बिल्कुल मतलब चमका देता, एंड उसके बाद फ़ोटोज़ खींच के उसको पब्लिश कर देता फिर मार्केट प्लेस पे। देन वहाँ से कोई ना कोई तो क्लाइंट आता ही आराम से, अगर खड़ी हुई भी है बट कोई बात नहीं, एक महीने बाद भी कोई बंदा आ रहा है, अगर उसमें मेरे को हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो रहा है तो क्या दिक्कत है। तो वही मैं कह रहा हूँ, कमाने के बहुत तरीके हैं, बट कमाना आना चाहिए और लीगल तरीके से कमाना आना चाहिए, नहीं कि भाई तुम इधर उधर के गलत काम कर रहे हो। तो ये वाली मतलब ये काम है कार स्वैपिंग का, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तुम लोग कर सकते हो। क्योंकि एक चीज़ देखो ना, अगर मेरे पास कोई गाड़ी है, मैं पर्सनल यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं उसको बेचूंगा तो अगर मेरे को उसमें भी प्रॉफिट हो रहा है तो वो गलत काम थोड़ी है ना।
तो ये है। तो अगर आपको अपॉर्चुनिटी दिखे ऐसी कोई गाड़ी मिल रही हो, थोड़ा सा इन्वेस्ट करना, ठीक कराना गाड़ी अगर कोई दिक्कत है, नहीं है तो कोई बात नहीं, चमकाना बढ़िया और उसको भेज देना आगे, और ऐसी करके कर सकते हो। अगर आप कमेंट्री में होगे और आपको गाड़ी खरीदनी होगी तो मेरे से कांटेक्ट कर लेना, मैं आपको दिलवा दूंगा। और पक्का उसमें ज़्यादा ऐसा कुछ सीन नहीं रहेगा कि मैं ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के तुमसे कमाऊँगा, नॉर्मल भाईचारे वाला सीन रहेगा, ठीक है। चलो इस वीडियो को यहीं पे करते हैं एंड। अभी मेरे को एक और वीडियो बनानी है बीआरपी वाली अपनी, तो अब मैं वो शूट करता हूँ बीआरपी की वीडियो, वो आप देखोगे कल या परसों, मतलब ये व्लॉग, ये वीडियो देखने के एक दो दिन बाद देख लोगे। चलो ठीक है, टेक केयर गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। I hope आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब। चंगा फिर, बाय।